कार्तिक मातम अध्याय दस एक दिन देवर शी नारद जी ने शी वेद्व्याजी से पुछा ये व्यास जी प्रमचारी, घरस्त, वानप्रस्थी और सन्यासी इन चारों आश्रमों में घरस्त आश्रम को ही क्यों सरोश्रेश्ट माना गया है इस बारे में जानने की मेरी स्थ नदियां थमुदूर में आकर आश्रे पाती हैं सभी जीव माता का आश्रे पाकर जीवित रहते हैं उसी प्रकार से बिक्षोक ब्रमचारी, सन्यासी विद्यार्थी, गुरुपु जग्यात्रिक ये छे जीविका रहित होने पर भी घस्तों का ही आश्रे पाते हैं ध् मदिरा पिने वाला था, राजा राणी दोनों सने पूर्वक रहते थे, एक दिन राजा ने वेश्या कंडिते देखते हुए मदरा मान किया, साथ ही अपनी इस्तरिम से भी मदिरा पिने का अगर्य किया, प्रन्तु राणी ने उसका कहना नहीं माना, तब राजा ने क्रोध नहीं किया राजन के वियोक को सेहन करते हुए राजा-प्रजा का पुत्र के समान पालन करने लगा। एक दिन एक ब्रह्मन ने राजह उतानपात के समोह पाकर निवेदन किया। राजन मेरी इस्तिन का किसी ने अपरण कर लिया है। इस गाण मैं अवतन दुखी हूँ, आप मेरी पतनी को तलाज करवा के मुझे वापस दिलाने के विवस्ता करें। राजा ने कहा है महाराज मुझे नहीं मालूम कि आप किसरी को कौन किधर और कहां लेकर गया है। इस्तिती में से ढूंड कर कहां से ला सकता हूँ। यह सुनकर भामन बोला राजन छटा भाग करके रूप में प्राप्त करने के कारण आप रजा के रक्षक हैं। मेरी इस्तिती अपने घर में सो रही थी, वहां से उसे कोई हरकर ले गया है। अत्य है आपका करतवे है, आप उसे कहीं से ढूंड कर लाएं। राजा ने कहा है विप्र मैंने आपकी इस्तिती को कभी नहीं देखा। नहीं मैं जानता हूं कैसा रंग रूप सुभाव है, तब मैं उसे कैसे कोच सकता हूं। यह सुनकर राजा ने कहा जब तुमारी इस्तिरी ऐसी कुरूपपा है, कुरूर सुभाव की है, तब तुम इसे प्राप्त करके क्या करोगे। उसके स्थान पर मैं तुम्हें अत्यंत सुन्दर, शील, स्भाव की अन्य स्थिरी दे सकता हूँ ब्राह्मन ने कहा ये राजन मेरी पतनी मेरे धर्म कर्म की अरधांगनी है अता है उसकी रक्षा करना मेरा परम धर्म है जो पूरुष अपनी इस्थिरी की रक्षा नहीं करता उसके वन संकर संतान पन होती है उसके पितर नरकवासी होती है व्यश्यागामी पूरुष का कल्यान कभी नहीं हो सकता जो मुनुष्य दितुकाल के पचात अपनी इस्थि से सहवास नहीं करता उसके पितर एक मास तक उसके रुधिर में तैड़ते रहते हैं ब्रामन के ऐसे बचन सुनकर राजा अपने शास्तर अस्तर लेकर रत पर स्वार होकर उसे इस तरी कोकोज ने चल दिया कुछ दूर जाकर उसने आश्रम देखा उसमें एक मान तपस्वी कुशा के आसम पर उलाजमान थे राजा को आश्रम में देखकर जिशी ने उसका कोई आदर सित्गार नहीं किया जिशी कहने लगा मैं जानता हूँ तुम राया उतानपात के पुत्र हो मगर यहां किस कारण आये हो राजा ने कहा हे मुनी एक ब्रामन के गर से कोई उस्तरी को हरकर ले गया है उसी की कोज में आया हूँ मगर ना तो आपने मुझे अर्ग दिया और ना ही किसी का का आदर स्कार किया इसका क्या कारण है जिशी ने उतर दिया है राजान तुम अर्ग के योगे होते हुए भी इस समय उसके पात्र नहीं हो क्योंकि तुमने अपनी निरप्राज इस्तरी का वन में त्याग किया है जहां इस्तरी का धर्म है कि वह तन्मन से पत्ती की सेवा करे उसकी आग्या कारी रहे वहीं पत्ती का भी धर्म है कि अपनी पत्नी का सम्मान करे जिस घर में इस्तरीयों का मान होता है आपर देवताओं का वास होता है इसके विप्लित जहां इस्तिरियों का निराधर होता है वहां सुक्षान्ति कभी रहे ही नहीं सकती इतना सुनकर राजा अत्यत लज्जित होकर पुछने लगा बगवन आप भूत भविश्य वर्तमान तीनों को जानते हैं अतेव रिपा करके बताईए कि ब्रह्मान की स्तिरी को हरकर कौन ले गया है पर कहां ले गया है तब रिशी ने ध्यान दर के का राजन अधित्ति का पुत्र वलाख नामक राशस उस ब्रह्मानी को हरकर उपलावर्त वन में ले गया है तो उसको ढूंड कर ब्रह्मान का सयोक यह सुनकर राजा मुनी को प्रणाम करके नेरत पर सवार होकर उपलावर्त वन में जा पहुचा वहां जाकर राजा ने देखा एक इस्तरी बिल्व फल खा रही है ब्रामन ने जैसा बताया था वैसा ही रंगरूप देखकर राजा ने उसे पहचान लिया और कहा है कल्यानी त सो रही थी कि वलाक नाम का रक्षस मुझे अपरन करके ले आया यहां लाने के बाद उसने ना तो मुझे किसी विकार से कष्ट दिया है ना ही मेरा सतित्व नश्ट करने का प्रत्न किया है इतना होने पर भी अपने पती के वियोग के कारण मैं अत्यांत दुखी हूं राज ब्रामनी द्वारा बताय स्थान पर पहुंचा तो राक्षस देखते ही राजा के चरणों में गिरकर बोला राजन मेरे लिए क्या अग्या है तब राजन ने का अरे निशाचर तो ब्रामनी को हरकर क्यों लाया है यदि उसके साथ विवाह करना चाता है तो तेरी खाने की है तो बता तब राक्षस कहने लगा राजन मेरे घर में अने रुपवती अफसराएं हैं इनके अत्रिक्त मैंने कभी किसी इस्तरी से भोग की इच्छा नहीं की ना ही मैं मास बक्षन करता हूं मैं तो पूर जनुके पापों का प्राश्चित कर रहा हूं इस ब्रामनी का प से इस्तरी का हरण किया शास्तरों के अनुसा इस्तरी के बिना पूर्ष को धार्मिक कर्व करने का दिखार नहीं है अतै अब वह यग्यों में अचारे नहीं बनता राक्षस के यह अब चन सुनकर राजा ने विचार किया कि वह भी प्रोक्ष रूप से मेरी ही निंदा कर र इतना कहकर हाँ जड़कर खड़ा हो गया राजा ने का निशाचर तुम इस ब्रामनी को इसके घर पहुचा दो इसके बाद राजा पूर्ष के लिए इस धर्म अर्थ काम और मौक्ष सभी कुछ देने वाली है इतना ही इस तरी के बिना इस लोग पर लोग कहीं पर भी सुक्क की ब्राप्ती नहीं हो सकती इस तरी चाहिए कैसी हो रूपा हो मुर्ख हो रोगी दरिद्र खोटे सभाव वाली क्यों पुर्ष को उसका सम्मान करना ही चाहिए परशात आप करते हो राजा ने का मुनी मैंने अपनी दोश्पतिवता इस ते को त्याग दिया है अब मैं क्य करूं मुनी निकाराजन तुमारी इस्तरी को अकेली वन में भूंते देकर शतापात नामक नाग उसे पताल लोक में ले गया है उस नाग की नंदा नाम की एक करन्या है जिसने उसको घर में छिपा रखा है यह सुनकर राजा वहां से अपने घर आया ब्रामण को इस्तरी सह से अपने इस्तरी लाने का आदेश दिया आग्या मिलते ही वलाख बाताल लोग को गया वहां से राजा की इस्तरी लाकर इसको सोब दी इसके बाद राजा और राणी इसने पुर्वक रहने लगे नाज जीन ने अंत में कहा राजा वितू यह गिरस्थाश्रम मात में हमने आतिक महत्तम अध्याय दस स्माप्तम